नमस्कार स्वागत आप सोभी का आप देखें न्यूज नेटीर मध्रप्रदेश 36 गर्ड मैं हूँ अपर ना मौज़म वक्त हो क्या है मध्रप्रदेश की महा डिबेट का जसमें आज हम बात करेंगे अगनीवीर की दरसल केंदर सरकार अगनीवीर योजना में कुछ अब अगनीवीर के लिए पाइदे मन्द साबित होंगे भारतिय सेना में अब जवानों की भरती अगनीवीर स्कीन के जरिये होती है अगनीवीर योजना के मुद्दे को जोर शोर से जनता के सामने उठाया इतना ही नहीं जब बीजेपी ने सरकार बनाई तो उनके सहयोगी दलने भी अगनीवीर स्कीम में बदलाव की मांगी है जिस दन इस स्कीम को लागो किया गया था उस समय रक्षा मंत्राले की तरफ से यह कहा भी गया था कि समय समय पर इसका रिव्यू किया जाएगा और आविश्यक होने पर परिवर्चन भी किया जाएंगे ऐसे में अब इसमें परिवर्चन की तयारी है अगनी भीर पर आई बड़ी कुश्कबरी जो परिवर्तन की बात कई जा रही है वो युवाओं के बीच से निकल के आएगी और अगर उसमें कोई जर्वत पड़ा तो संशोधन भी इंटर्नल सर्वे नया प्लान तहिया अब जो बड़ाव करने की जो स्मुदाट सुनाई दे रही है तो पहली बात तो यह है कि अगनी बीर को मिलिटी भी पसंद ही करती है अब बदलेगा अगनी बीर अगनी बीर योजना में बदलाव को सकता है कहा जा रहा है कि अगनी बीर जवान का कारेकाल बढ़ाया जा सकता है इसके ताकी सेलरी और पर्मनेंट करने जैसे पांच बड़े बदलाव की तयारी है आज मध्यपरदेश की महा डिवेट चर्चा इसी पर अगनी बीर योजना में बदलाव की तयारी है जल्दी इसमें होने वाले बदलाव का एलान भी हो सकता है महा डिवेट में आज चर्चा इसी पर करेंगे लेकिन उससे पहले सवाल क्या रहेंगे उन सवालों को देख लेते हैं अगनी बीर में बदलाव कब तक होगा एलान ये पहला सवाल रहेगा आज की महा डिवेट का इंटरनल सर्वे तयार है क्या नया प्लान और तीसरा आखरी सवाल रहेगा कि बदलाव की तयारी सियासत क्यों भारी हमारे साथ खास मेहमान जोड़ चुके हैं बीजेपी के प्रवक्ता हैं डॉक्टर दुगेश के स्वानी जी कॉंग्रस के प्रवक्ता हैं भुपेंद्र गुपता जी लेटरेंट करनल अधित्य बुधिराजा जी हैं डिफेंस एक्सपर्ट हैं और साथी एयर कमोडर डॉक कहीं जा रही है क्या लगता है आपको कि ये जवारों की बेहतरी के लिए रहेगा हित्प में रहेगा सबसे पहले जब ये स्कीम आई थी तो आपको ये मान के चलना चाहिए कि ये जो आम्ड फोर्स होती है ये डिमोक्रेटिकली इलेक्टिड गोवर्मेंट में और जैसे इंडिया है वो उनके पास एक माद्यम है तो मिंटेन दी नेशन्स एक्स्टरनल सोवरेनिटी और वेन रिक्वाइड तो इल्टरनल ड्यूटी में भी काम लाई जाए तो जब ये डिसीजन लिया गया सेना के उच अधिकारी और इस तरह की कमिटी ने बैठ कर इसमें कव सर मैं आऊंगे आपके पास आपके पास शायद कोई कॉल आ रहा है उसकी वज़ास से हम आपको ना सुन पा रहे हैं ना धंक से देख पा रहे हैं आपके पास आएंगे हम से डॉक्टर सिंग अब मैं आपका ब्रुक करूंगी डॉक्टर अमरंदर सिंग बहल जी जी सर बताई जो रिफॉर्म की बात की जा रही है यहां पर अगनी वीर को लेकर पहले बहुत ही कह रहे हैं कि जब यह स्कीम लाज की गई थी उस समय पे यह बाच्ची जरूर हुई थी कि इसके फाइदे नुकसान देखने के बाद एक रिव्यू किया जाएगा जब इसका कारेकाल चार सल तक पूरा होगा और उसमें जो भी बदलाव या शोधन की जरूरत है उसको लेक क्यों गई अगर आप 24 और 25 का डिफेंस बजट देखें तो 6,21,540.85 क्रोड है यानि कि इस बजट के अंदर 22 प्रतिशत जो है 22 से 23 प्रतिशत पेंशन है और रेविन्यू बजट है 45 परसंट और जो कैपिटल आउटले है वो तो सिरफ 27 प्रतिशत है 27 से 28 इसका मतलब है ज रहाज नेवी की जो शिप्स खरीडनी है या कोई भी वेपिन सिस्टम्स और उख खरीडने है उसके लिए कैपिटल पैसा मौडनाइजेशन के लिए था ही ने और जादा तर रेविन्यू बजट में या पेंशन में जा रहा था तो एक स्कीन को ऐसा लाया जाने की बात की गई जिससे रेविन्यू बजट भी कम हो पेंशन भी कम हो और पैसा मिले मौडनाइजेशन के लिए और यूथ फूल प्रोफाइल रहे यानि कि जो अगनीवीर हैं वो यंग हैं तो वो जो जब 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 जॉइन करते हैं जादा से जादा अगनीवीर का एक्सपोजर हुआ था तो यह नहीं पता था कि क्या एडवांटेज या क्या डिसडवांटेज होंगे और दूसरी चीज थी जो बड़ी एहम चीज थी कि यह सरफ चार साल का टेनियर था यानि कि आप छे मेने की ट्रेनिंग देंगे उसके बाद साड़े तीन साल वो काम करेगा जिसमें एक सो बीस दिन यानि कि चार मेने वो चुटी पे भी रहेगा और कुछ कोर्सेज भी करेगा और यूनिट के अंदर आके उसको कुछ समय लगेगा और आजकल की आम फोसे जो है अपरना जी बहुत हाइली टेक्नॉलोजी की एडवांस जैचा है वो मिजाईल सिस्टम्स, कम अब सीखेगा उसके बाद जब उसका यूटिलाइजेशन करने का समय आएगा तब तक तो उसको निकाल दिया जाएगा और अगर 75 प्रतिशत को निकालते हैं तो सिर्फ 25 प्रतिशत ही आगे जा रहा है यानि कि continuity नहीं रहेगी और armed forces एक training organization से बन जाएंगे और खासकर जैस hydraulics उसको training देंगे जब तक वो सीखेगा और जब सीख लेगा और जब उसका काम करने का time आएगा second line पे, third line पे तो उस समय तक उसको छोड़ना पड़ेगा 75 प्रतिशत को तो कहीं ना कहीं ये लकूना थे, दो major लकूना थे, सबसे पहला लकूना ये था कि अगर उस चार साल बहुत ही कम समय है कि कि किसी का utilization किया जा सके, खासकर टेकनोलोजी के लिए एडवांस आन्फोर्सस के लिए, और दूसरा था कि इतना large number बहार चला जाता है कि continuity एक long duration के लिए नहीं रही हो, तेंशन भी एक बड़ा यहाँ पर flaw कह लिजे कि उस सीज को देखने के आवशकता थी और यही डॉक्टर बहल कहा भी जा रहा है कि इन पॉइंट्स को मदिनजर रखते हुए भी इनी में यहाँ पर reforms किये जाएंगे, ठीक है, अब मैं अपने political guest का अरुक कर लेती हूँ, डॉक्र केश्वानी यह विपक्ष ने इस मुद्दे को जम कर भुनाया, राहूल ग अग्यों का दबाव है, जो अब आपको कही न कहीं विपक्ष की उस मांग पर ही, या फिर कहें कि अग्रीवीर में सुधार करने के लिए आगे बढ़ना पड़ रहा है, देखिए अपना जी, अब जंता ने तो राउल जी को ही डब्बे में डाल दिया, जिस तरह से वो बा हैं, वो उस चीज के ग्यानी हैं, उस चीजों के इंड और आउट जानते हैं, और आपका यह कहना बिल्कुल ही गलत है कि हम किसी के दबाव में काम कर रहे हैं, जब हमने योजना को लांच किया था, तब भी हमने इस प्रेश्ट किया था, कि हम इस चीज को समय समय पर रिव हम सेवा के संकल को लेकर राइनिती में हैं, और निश्चेत रूप से हमारे प्रदान मंतरी मन्य बोदी जी ने इस प्रेट कर दिया है, कि आने वाला समय ज्यान के लिए है, ज्यान से मतलब जरी, राहुल गांदी की बात को आपने नकार दिया, लेकिन आपके जो प्री हैं और जो युवा हैं, जो देश की जनता है, वो अती महत्पून हैं, और जितने जूप से जब जनता के बीच से कोई निकल के अपड़ना जी बात आती है, हम अगर मत्य प्रदेश के तारतम्मे में बात करें, हमने अनेक योजनाओं में धीरे-धीरे करके उसको और अच् करते होती है, तो निच्च तुम से, हाई यह जनता की, अगनी वीर को लेकर मध्य प्रदेश्ट में नाराजगी थी, चंबल के इलाके में बिन मुरेना में नाराजगी थी, वो खुद हमने देखा है, यह वाओ से हमने बात की थी वहाँ पर, और नाराजगी को किस तरह से जा गया, वो अब जो आप अगनी वीर में सुधार होंगे, अब देखा जाएगा उसको लेकर, डॉक्टर बुधिराजा, आप हमारे साथ जुड़ गये हैं, मैं आपके पास आओंगे, लिकर उसे पहले, केस्वानी जी की बात परी, भुपेंद्र गुपता जी, आपका र होगी, और आर्मी अगर कमज़र होगी, तो आज देश की सुरक्षा जो है, बड़ा सवाल है, पेंशन देना और ये सब देना, ये को उत्ते बड़े सवाल नहीं है, जितना बड़ा सवाल है, कि जितनी जो हाई प्रोफाइल जो है, आर्मी दुनिया में हो रही है, जितने टेकनोलिजी का इबलूशन हो रहा है, जितने नए नए उपकरण आ रहे हैं, उनको तो जो ये चार साल में सीख भी नहीं पाएगा, और उसके बाद आप उसे बाहर कर देंगे, और ये का अधा आधा ट्रेंड आदमी, और आधा ट्रेंड आदमी जब समाज में जाएगा, सुसाइटी में जाएगा, अभी तो ये पुलिस को भी अगनी बीर बनाने के चक्कर में, यूपी में चालू हो गई दुकान इनकी, तो ये करना क्या चाहते हैं, जब जो एक पर्मनेंट एंप्लाई जो पुलिस का है, उसके अत्याचार नहीं रुक रहे हैं, तो ये जो ट कैसे जो है, अभी 25,000 लोगों की नौकरिया निकलींगी हैं अभी इन 25,000 बच्चों को जो है, आपने जो है प्लग कर दिया है, अजूकेशन में जो है, बार्मी कलास के उपर, वो नहीं जा रहा है, बार्मी कलास में उसी में थो गया, 12th क्लास पास बच्चा, सब जब समाज में बापस आएगा तो समाज में वो क्या करेगा वो केबल जो है या तो जो है चमराइसी बन सकता है या जो है कहीं पर गार्ड बन सकता है आप उसके लिए कौन से भैबिस्ट छोड़ रहे हैं और बढ़ी जोर से चिला के कहती है बीजेपी और शुरीमान जी पहले तो आपने चार साल जो वरवादी की है देश की उसकी बात करिये मैं दूसरी बहुत महत्तपुन बात करना चाह रहा हूं अभी अजीट डोभाल जी ने जो है अजीट डोभाल जी ने एक भाशन दिया बड़ा चर्चत हो रहा है कि इस देश में गुलाम ही कैसे आई अजीट ड महराज ने च्छतरपुर से जाए जयपुर की लड़ाई लड़ी है बंदा प्दा हवादी से पंजाब में जाके लड़ाई लड़िए यह जो है यह कांटरेक चुल आर्मी नहीं होती है तो इसकी आध्य कॉइं कोई कमिट्मेंट नहीं होती है और इसलिए हम गुलाम यह समझ्या खड़ी होगी 30% पैसा आप उसकी तनका में से हर महीने काटेंगे वो 30% पैसा जुड़के जो है सवाल पूरा रदीजे मेरा सवाल को लेकर अगनी वीर को लेकर और उससे बीजेपी को नुकसान हुआ क्या इसकी वज़ा से वापस मन्थन किया जा रहा है क्या लग रहा है आपको या पहले ही कह दिया गया था कि हम समय समय पर रिव्यू करेंगे गया है के और अब वो रिव्यू हो रहा है उपदेश शीए बिलकुल सही हैं आपने घाहा एक तो कोई भी योजना होती है इनकी सरकार हो उनकी सरकार हो कि योजना का निषं को रिवियू हो रहा है चार साल नहीं हुए या defense का subject जो है, रास्तिय सुरक्षा का विशे जो है, वो कभी भी राजनीती का विशे नहीं होता, वो कभी भी vote bank का विशे नहीं होता, भारत की सेरा में या किसी भी देश की सेरा में नौकरी करना, उसमें commission करना, ये गर्व का विशे है, ये नौकरी नहीं है, इसमें salary, pension और यह सब चीज़ों को नहीं देखा जाता सबसे खास बात है कि हमारे पास में एक लिमिटेड की बात है जो सेना हिस्सा बनता है चाहे वो किसी बीस्तर पर बने लेकिन ये भी सच है कि एक बहुत बड़ा वर्ग है जो आर्मी या किसी भी फोर्स को जॉइन करने के लिए मेहनत करता है तपता है इस उम्मीद में कि उसका परिवार है वो बहतर जीवन जी सके भले ही उसे परिवार से दूर रहना पड़े ये भी तो एक सच है ना देखिए रास्टी सवयम सवयवक संग में करोनों कारे करता हैं करोनों सवयम सवयवक काम करते हैं अपने जीवन में अनुशासन सीखने के लिए सबको टिकेट नहीं मिलता कॉंग्रेस में सब लोग काम बहुत सारे लोग काम करते हैं लाखों कारे करता काम करते हैं सबको टिक कि तो किस ने कह दिया कि अगनी वीर बॉर्डर पर लड़ने जा रहे हैं फ्रेंट पर जाएंगे युद्ध की स्थिती में होगा तो वो शहीद होंगे बिलकुल नहीं जाएंगे आर्मी हमेशा टेक आफ करती है आर्मी चार्ज ले ले लेती है बाकी सब को पीछे जोड़ द या उसके साब उसके हाथ में एक अत्यादूनिक हत्यार हो और वो एक साथ सो लोगों को, दो सो लोगों को, हजारों लोगों को मार सके नहीं आपर कहना चाहता हूँ, याद दिलाना चाहता हूँ अधित्य बुद्याजर सर भी हमाता जुड़ गए है, अधित्य सर आपका ये पॉइंट यहाँ पर क्योंकि उस वक्त बात आपकी अधूरी रह गए थी, जिसना से डॉक्टर अमरिंदर सिंग ने कहा था कि बहुत टेक्निकालिटी होती है और चार साल का समय कम होता है कि ए ज़स्ट हो पाएगा तब तक उसे वो रिटायल हो जाएगा वहां से, अलो, जी सर, ओके अवाज आ रही आपको, हान जी, हान जी सर, ओके, जो डॉक्टर सर ने बताया, वो बिल्कुल सही बताया, पर इसका एक दूसरा पहलो भी आप देखिए, सबसे पहली बात, जो अभ साल, दो साल करते हैं, वो गर्व की बात होती है, और इस स्कीम में ट्रेनिंग में कोई कॉम्प्रमाइज नहीं है, अब मैं इसको और आगे ले जाता हूँ, बासर की लड़ाई के बाद, आफसर एंट्री में शॉट सर्विस स्कीम थी, बीस, दो, तीन दशक तक, पांच सा सर्विस करके आफसर जाते रहे बाहर, कोई नहीं किसी ने कुछ बोला, वो गर्व से गए, उसके बाद वो स्कीम रिव्यू हुई, दस साल के लिए हुई, कि आप पांच से दस साल के बीच में छोड़ सकते हैं, फिर टैन प्लस फोर हुई, तो हम इतना रिजिस्टन्ट न सोच सकते हो, कि इतना ही हुआ इस देश का सतरह से एकिस बाइस साल का जो गुम रहा है, उसमें इस स्टेज में ऐसा डिसिप्लन दाल दिया गया, आर्मी के लेवल का, उसके बाद वो जहां भी जाता है, वो इधास, वो वेल्यू सिस्टम लेके जाएगा, और आखरी जी, अब आपने कमेंस, जी, इलेफरिंट करनल साब ने कई बहुत अच्छी बाते कहीं है, उन्हों ने जो भी बोला इसके बारे में वो भी काफी हद तक सही है, लेकिन साथ में मैं ये कहना चाहूंगा, कि there is a threat perception होती है, एक चीज जिसमें हम लेते हैं कि पाकिस्तान से क् थ्रेट है, चाइना से क्या थ्रेट है, उसके हिसाब से हमारे force structuring की requirements की जाती है, तो कहीं न कहीं force structuring की requirements हर लेविल की होती है, चार साल की service, नया भरती हुआ, 15 साल की service, 20 साल की service, हर लेविल पे होती है, जैसे air force में join करता है, तो पहले corporal हो सकता है, फिर sergeant बनेगा, फिर junior warrant officer बनेगा, तो अगर हम 75 प्रतीशत को जाने देते हैं, तो कहीं न कहीं इन पूरे levels में continuity नहीं रहेगी, जैसे second और third line की servicing है, जो highly technical services है, उनमें इसका effect बहुत जादा होगा, हाँ, अगर वो सिर्फ पुलिस में है, IAF के अंदर भी पुलिस होती है, या administrative services होती है, या फिर जैसे logistics है, उसमें फिर भी इसको लाया जा सकता है, पूरी तरीके से, पर जो एकदम combat arms है, चाहे वो army की हो, air force की हो, नेवी की हो, जा highly technical चीज़ें, आज artificial intelligence, cyber warfare, integration, theater command की हम बात कर रहे हैं, दूसरे services के साथ coordinate करना, multi domain warfare की हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर हम ये सब चीज़े लेंगे तो कहीं 4 साल तो बहुत कम है, और हमारा अगर मेरी suggestion ली जाए, तो इसको reverse करना चाहिए, 75 प्रतिशत को retain करना चाहिए, और 25 प्रतिशत को छोड़ना चाहिए, जी, ठीक है सर, उपदेशी आप बीच में कुछ कहना चाह रहे थे, जी, बिलकुल, मैं ये कहना चाहत हूँ कि कुछ विशे ऐसे होते हैं, जिसमें नीती महतोपूर्ण होती है, जनवत महतोपूर्ण नहीं होता, यहां भीड क्या कह रही है, जनता क्या कह रही है, मतदाता क्या कह रहे है, इस से फर्क नहीं पड़ता है कि डिफेंस के लिए और भारत की सुरक्षा के लिए क्य हम परिक्षण नहीं कर पाए हम कमजोर रह गए और मैं आदर नहीं है बीजेपी के प्रवक्ता जी जो दुर्गेश केसरवानी जी है उनको बताना चाहता हूं कि रास्तिय स्वहम सेवक संग में लाखों लोग हर साल अनुशासन सीखने आते हैं आप पबलिक को अगनीवीर य होनी चाहिए हमको हत्यार चाहिए हमको अच्छे सहनिक चाहिए अपड़ना जी मुझे पूछ रही हूं जी बुपेंद जी पहली चीज तो इस डिवेट के माध्यम से बड़ा जूट बोला गया है इसकी जो है वेरिफिकेशन इन से स्रोथ पूछ लीजिए कि 10 करोड़ रूपया हो मिवावी भावा जी को लिए रिकॉर्ड एड़ेट है रिकॉर्ड इड़ेट है इसको लाई इसको लाई ए लावादुर साहिए अपने अंतिन समयनों उसको किया इंद्रा गादी जिन्होंने सेना पर सब्सक्राइब करेंगे और अब रिव्यू करने की बात कही जा रही है देखना यह होगा कि क्या रिव्यू के बाद निकल कर सामने आता है फिलाल मध्यप्रदेश की महा डिबेट में इतना ही आप खपरों के लिए देखते रही न्यूजेचीन मध्यप्रदेश 36 का